उम्र कोई भी हो, अब तो हर किसी का जन्मदिन मनाना आज के यूथ की परंपरा बन गई है। फिर चाहे वो उनके दादा दादी हों या दोस्त, birthday का जश्न तो बनता ही है। सभी रात 12 बजे से ही सरप्राइज़ प्लान करने लगते हैं। सेलिब्रेशन में birthday केक ना कटे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। किसी भी party का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन तो केक ही होता है और उस पर लगी मोमबत्तियाँ। वो बात और है कि पुराने समय के लोग भारतीय संस्कृति के अनुसार जन्मदिन के मौके पर मोमबत्तियाँ बुझाने को बुरा शगुन मानते थे, पर अब तो ये मॉडर्न ट्रेडिशन बन चुका है। तो हमें ये बात पता होनी चाहिए कि मोमबत्तियाँ बुझाने की शुरुआत किसने शुरू की। बताते हैं कि birthday केक पर मोमबत्तियाँ लगाने और बुझाने की परंपरा प्राचीन greece से आई है। इस परंपरा की शुरुआत उस समय हुई थी जब greece के लोग केक पर जलती हुई मोमबत्तियाँ लेकर अपने भगवान के पास जाते थे। मोमबत्तियों से ग्रीक भगवान का चिन्ह बनाते थे। चिन्ह को बनाने के बाद इन मोमबत्तियों को बुझा दिया जाता था। वो इस धुएँ को शुभ मानते थे। इन लोगों का कहना था कि ये मोमबत्तियों का धुआँ सीधे भगवान के पास जाता है। वहीं कुछ तथ्य ये भी बताते हैं कि केक पर मोमबत्तियाँ लगाने की परंपरा germany की देन है, कि ये परंपरा germany के प्रसिद्ध त्यौहार सेंट फेस्ट के दौरान सामने आई है। पर कुछ भी हो, ये तो पक्का है कि ये हमारे देश की तो प्रथा नहीं है, ये पश्चिमी भारत की देन है। वैसे भारतीय संस्कृति पर गौर करें तो किसी भी खुशी के मौके पर मोमबत्तियाँ बुझाने को अपशगुन मानते हैं, बल्कि यहाँ तो खुशी के मौके पर दीप जलाए जाते हैं। तो ऐसी ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें।